नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv और मैं हूं आपके साथ पल्लवी शर्मा। दिन भर की बड़ी खबरों पर नजर डालेंगे इस न्यूज बुलेटिन में। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। कोरोना से मचा हड़कंप, अचानक 6% कम हो गई बच्चों की हाजिरी। स्कूलों में कोविड के अब तक 191 मामले, शनिवार को 30 छात्र हुए संक्रमित। शिक्षा विभाग में बड़ी गड़बड़ी का खुलासा, 423 सीनियर टीजीटी को जूनियर बना डाला। पुलिस भर्ती के आवेदकों की संख्या 1 लाख के पार, 31 अक्टूबर तक कर सकते हैं आवेदन। इंतजार खत्म, स्कूल लेक्चरर न्यू हिंदी का रिजल्ट अगले सप्ताह आ जाएगा। महंगाई ने तोड़ डाली कमर, सरसों तेल के दाम 200 के पार। दिवाली पर अतिरिक्त बसें चलाएगा परिवहन निगम, ऑनलाइन पोर्टल पर बुकिंग शुरू। और अब समाचार विस्तार से। प्रदेश के स्कूलों में कोविड के मामले बढ़ने के बाद अब स्कूलों में बच्चों का ग्राफ भी घटने लगा है। शनिवार को अचानक से स्कूलों में 6% हाजिरी कम हो गई। शुक्रवार को प्रदेश के स्कूलों में 8वीं से 12वीं तक 66% बच्चे पहुंचे, जबकि शनिवार को स्कूलों में केवल 61% छात्र ही पहुंचे। इसमें सबसे कम आंकड़ा जिला शिमला का है।
प्रदेश के स्कूलों में कोविड के मामले बढ़ने के बाद अब स्कूलों में बच्चों का ग्राफ भी घटने लगा है। शनिवार को अचानक से स्कूलों में 6% हाजिरी कम हो गई। शुक्रवार को प्रदेश के स्कूलों में 8वीं से 12वीं तक 66% विद्यार्थी पहुंचे, जबकि शनिवार को स्कूलों में केवल 61% छात्र ही पहुंचे। इसमें सबसे कम आंकड़ा जिला शिमला का है। शनिवार को जिला शिमला में केवल 41% छात्र ही पहुंचे। लगातार कोविड के मामले बढ़ने के बाद अब अभिभावकों में भी भय की स्थिति पैदा हो गई है। हालांकि शिक्षा विभाग ने अपने स्तर पर पूरी एहतियात बरतने की बात कही है और हिदायत भी दी है कि स्कूल प्रबंधन अपने स्तर पर पूरी सावधानी बरते। स्कूलों में कोविड के मामले बढ़ने के बाद जिला उपनिदेशकों को भी संशोधित गाइडलाइन जारी की गई है। इसमें कहा गया है कि स्कूल गेट पर ही बच्चों का टेम्परेचर चेक किया जाएगा। यदि किसी भी बच्चे में सामान्य फ्लू के भी लक्षण आते हैं तो बच्चों के अभिभावकों की ये जिम्मेवारी होगी कि वे इसकी जानकारी स्कूल प्रबंधन के साथ साथ सीएमओ और एसडीएम को भी दें। बच्चों को स्कूल में मास्क पहनना जरूरी कर दिया गया है और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पूरा ख्याल रखना होगा। इसके साथ ही एक स्कूल में यदि एक दिन 3 मामले एक साथ आते हैं तो उस स्कूल को 48 घंटे के लिए बंद किया जाएगा।
प्रदेश में कोविड के मामले सामने आने के बाद अब शिक्षा विभाग ने भी स्कूलों में सख्ती बढ़ा दी है। गौर हो कि 27 सितंबर से रेगुलर कक्षाएं शुरू होने के बाद अब तक 191 छात्र पॉजिटिव आ चुके हैं। वहीं शनिवार को स्कूलों में कोविड से 30 बच्चे संक्रमित पाए गए हैं। प्रदेश में कोविड के मामले सामने आने के बाद अब शिक्षा विभाग ने भी स्कूलों में सख्ती बढ़ा दी है। 27 सितंबर से रेगुलर कक्षाएं शुरू होने के बाद अब तक 191 छात्र पॉजिटिव आए हैं। शनिवार को भी 30 नए बच्चे संक्रमित पाए गए हैं। उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमरजीत शर्मा ने कोविड के बढ़ते मामलों पर अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें स्कूलों में एहतियात बरतने के आदेश जारी किए गए हैं। फिलहाल स्कूलों को बंद नहीं किया जाएगा। सबसे ज्यादा मामले कांगड़ा जिला में कोरोना के सामने आ रहे हैं। अभी तक 131 छात्र कांगड़ा जिला में कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं। इसमें 87 विद्यार्थी सरकारी स्कूलों के हैं, जबकि 44 निजी स्कूलों के। कांगड़ा जिला में कोरोना के लगातार मामले बढ़ने के बाद शिक्षा विभाग की चिंता बढ़ गई है। निदेशक उच्चतर शिक्षा विभाग डॉक्टर अमरजीत शर्मा ने कहा कि बिना मास्क के किसी को भी कैंपस में प्रवेश ना दिया जाए। लगता है शिक्षा विभाग की गड़बड़ियां कभी खत्म होने वाली नहीं है। अब एक नए मामले ने सबको चौंका दिया है। सरकारी स्कूलों में तैनात 17,000 टीजीटी शिक्षकों की वरिष्ठता सूची में अनेक खामियां पाई गई हैं। करीब 74 टीजीटी को सीनियर दिखा दिया गया है, जबकि 423 टीचर उनसे जूनियर बना दिए गए हैं।
प्रदेश के सरकारी स्कूलों में तैनात 17,000 टीजीटी शिक्षकों की वरिष्ठता सूची में अनेकों खामियां उभरी हैं। करीब 74 टीजीटी को सीनियर दिखा दिया गया है और 423 शिक्षक उनसे जूनियर बना दिए गए हैं। इन शिक्षकों के नाम मुख्य वरिष्ठता सूची से भी गायब हैं। वरिष्ठता का ये निर्धारण अब इन शिक्षकों के लिए प्रमोशन के मार्ग में बड़ा रोड़ा साबित हो रहा है। ये खुलासा राजकीय टीजीटी कला संघ ने किया है। संघ ने शिक्षा विभाग से वरिष्ठता को रिव्यू करने की मांग उठाई है। संघ के अनुसार 30 नवंबर 2011 को एक वरिष्ठता सूची जारी की गई थी, जिसका क्रमांक 14,334 से 14,757 था। इसे फाइनल वरिष्ठता सूची बनाते हुए नजरअंदाज किया गया और अब इस सूची के शिक्षकों के नाम मुख्य सूची से भी नहीं मिल रहे हैं। इसमें 74 शिक्षकों को वरिष्ठता बैक डेट से दी गई, जिनके ज्वाइनिंग अगस्त से सितंबर 2009 को हुई। वरिष्ठता निर्धारण का आधार चयन बोर्ड परीक्षा मेरिट था, मगर जिन टीजीटी शिक्षकों की बतौर टीजीटी ज्वाइनिंग इन समस्त शिक्षकों से पहले की है, वह इसमें विभागीय समीक्षा की मांग उठा रहे हैं।
पुलिस की वर्दी पहनने के लिए प्रदेश के युवाओं में खासा उत्साह है। अक्टूबर माह में अब तक ऑनलाइन आवेदकों की संख्या 1 लाख के पार हो गई है, जबकि पुलिस भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 अक्टूबर है। 9 दिन में प्रदेश के हजारों युवाओं के आवेदन आ सकते हैं।
पुलिस की वर्दी पहनने के लिए प्रदेश के युवाओं में खासा उत्साह है। अक्टूबर माह में अब तक ऑनलाइन आवेदकों की संख्या 1 लाख के पार हो गई है, जबकि पुलिस भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 अक्टूबर है। 9 दिन में प्रदेश के हजारों युवाओं के आवेदन आ सकते हैं। पुलिस कांस्टेबल के 1334 पदों के लिए युवाओं का सैलाब उमड़ पड़ा है। पुलिस विभाग में 1034 कांस्टेबल की भर्ती हो रही है, जिसमें 932 पुरुष और 311 महिला कांस्टेबल रखे जाएंगे, जबकि 91 पुरुष कांस्टेबल को बतौर चालक भर्ती किया जाएगा। पुलिस कांस्टेबल के 1334 पदों में बिलासपुर में 74, चंबा में 102, हमीरपुर में 89, कांगड़ा में 293, किन्नौर में 16, कुल्लू में 86, लाहौल स्पीति में 5, मंडी में 194, शिमला में 158, सिरमौर में 103, सोलन में 112, ऊना जिला में 102 पद भरे जाने हैं। भर्ती के बाद इन्हें 5,910 से 20,200 प्लस 1,900 रुपए की ग्रेड पे मिलेगी। 8 साल बाद नियमित होने के बाद पे बैंड 10,300 से 34,800 प्लस 3,200 ग्रेड पे मिलेगी। यानी पद तो नियमित आधार पर भर रहे हैं, पर जो भी नियुक्त होंगे उन्हें नियमित वेतनमान 8 साल के सेवा काल के बाद मिलेगा। लोक सेवा आयोग की तरफ से पिछले साल अगस्त 2020 में करवाई गई स्कूल न्यू हिंदी की परीक्षा का परिणाम अभी तक घोषित नहीं किया गया है। अभ्यर्थी इससे बेहद परेशान हैं और उनका कहना है कि वे 1.5 साल से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं।
लोक सेवा आयोग की ओर से पिछले साल अगस्त 2020 में करवाई गई स्कूल न्यू हिंदी की परीक्षा का परिणाम अभी तक घोषित नहीं किया गया है। अभ्यर्थी इससे बेहद परेशान हैं और उनका कहना है कि वे 1.5 साल से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। सैकड़ों युवाओं का कहना है कि इससे पहले भी फरवरी 2020 में हुई परीक्षा को आयोग की लापरवाही की वजह से रद्द करना पड़ा था। अभ्यर्थियों को अगस्त में दोबारा से परीक्षा देनी पड़ी थी। इसके बावजूद इंग्लिश लेक्चरर को लगभग 9 माह पूर्व, राजनीतिक लेक्चरर 3 माह पूर्व तथा इतिहास लेक्चरर को 1 माह पूर्व शिक्षा विभाग द्वारा नियुक्ति प्रदान कर दी गई है, जबकि इतिहास लेक्चरर और हिंदी लेक्चरर की परीक्षा साथ साथ हुई थी। अब इतिहास लेक्चरर वालों को नियुक्ति भी मिल चुकी है, परंतु हिंदी वालों के साथ आयोग अन्याय कर रहा है। उधर कर्मचारी चयन आयोग के सचिव DK रतन का कहना है कि स्कूल लेक्चरर न्यू हिंदी का रिजल्ट अगले सप्ताह तक घोषित कर दिया जाएगा।
लगता है महंगाई अब आम आदमी के मुंह से निवाला छीनने वाली है। खाद्य वस्तुओं के धड़ाधड़ बढ़ते दाम ने हर किसी का जीना हराम कर दिया है। हर घर में सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाले सरसों के तेल ने दिवाला निकाल दिया है। इसी तरह अन्य चीजों में भी आग लग चुकी है। प्रदेश में सरसों के तेल के दाम 200 रुपए के पार हो गए हैं। वहीं रिफाइंड तेल भी महंगा हो गया है। शिमला में सरसों के तेल के दाम 210 से 220 रुपए और 150 से 210 रुपए प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है। तेल के बढ़ते दामों के साथ साथ दालों के दामों में भी 15 से 20 रुपए बढ़ोतरी हुई है। वहीं आटा और चावल भी 2 से 5 रुपए प्रति किलो बढ़ गए हैं।
प्रदेश में आए दिन बढ़ रही महंगाई से आम आदमी बेहाल हो गया है। प्रदेश में आए दिन जहां पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, वहीं राशन के दाम बढ़ने से आम आदमी की जेब पर आर्थिक बोझ बढ़ गया है। ऐसे में जहां लोगों को गुजारा करना मुश्किल हो गया है, वहीं आम आदमी को खाना खाने के लाले पड़े हुए हैं। प्रदेश में जहां दुकानों पर खाद्य वस्तुओं के दाम बढ़ गए हैं, वहीं उचित मूल्य की दुकानों पर भी राशन के दाम बढ़ गए हैं। दुकानों के साथ साथ राशन डिपो पर दालों के दामों में बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा दुकानों पर बड़ी इलायची सहित मसालों के दाम भी 200 रुपए प्रति किलो के हिसाब से बढ़ गए हैं। ऐसे में लोगों का सब्जी का तड़का लगाना महंगा हो गया है। दिवाली पर लोग समय पर अपने घरों में पहुंचे, इसके लिए एचआरटीसी प्रबंधन अतिरिक्त बसें चलाएगा। दिवाली के पर्व पर एचआरटीसी की बसें शाम 5 बजे तक चलेंगी। 4 नवंबर को शाम 5 बजे के बाद से लेकर 5 नवंबर सुबह 8 बजे तक बस सेवा बंद रहेगी। देखिए इस खास रिपोर्ट में। दिवाली पर लोग समय पर अपने घरों में पहुंचे, इसके लिए एचआरटीसी प्रबंधन अतिरिक्त बसें चलाएगा। दिवाली के पर्व पर एचआरटीसी की बसें शाम 5 बजे तक चलेंगी। 4 नवंबर को शाम 5 बजे के बाद से लेकर 5 नवंबर सुबह 8 बजे तक बस सेवा बंद रहेगी। यात्रियों की सुविधा के लिए हिमाचल पथ परिवहन निगम की बसें दिवाली पर लंबी दूरी की एक एक बस सेवा प्रदेश के सभी महत्वपूर्ण स्थानों जैसे दिल्ली से शिमला, दिल्ली से धर्मशाला, दिल्ली से कुल्लू, दिल्ली से मंडी एवं चंबा के लिए आने जाने के लिए चलाई जाएंगी। दिवाली पर्व पर यात्रियों को उनके गृह स्थानों तक पहुंचने के लिए हिमाचल पथ परिवहन निगम की अतिरिक्त बसें चलाई जाएंगी। हिमाचल पथ परिवहन निगम द्वारा दिनांक 1 से 7 नवंबर 2021 तक दिल्ली, चंडीगढ़ व बद्दी से प्रदेश के विभिन्न स्थानों के लिए अतिरिक्त बसें चलाई जाएंगी। इसके लिए हिमाचल पथ परिवहन निगम ने बसों की बुकिंग के लिए ऑनलाइन पोर्टल बनाया है। यात्री इस पोर्टल पर बस में जाने के लिए बुकिंग करवा सकते हैं। और अब चलते चलते सोलन की अंजलि की मैक्सिको में गोली लगने से मौत, दो गुटों में चली गोलियों की चपेट में आने से गई जान। रोहतांग की तरफ वाहनों की आवाजाही बंद, बर्फबारी की चेतावनी के बाद कल के सभी परमिट रद्द। पंचकुला की तेल कंपनी पर 50,000 जुर्माना, खाद्य सुरक्षा विभाग कुल्लू ने एक साल भरे थे सैंपल, सब स्टैंडर्ड ऑयल बेचने पर पड़ी पेनल्टी। अपने गंतव्य को भेजे 59 सैलानी रेस्क्यू सफल, लाहौल स्पीति के बादल में फंसे थे पर्यटक। आज के न्यूज बुलेटिन में इतना ही। रात 9 बजे देखना ना भूलें शिमला से हमारा विशेष लाइव प्रसारण।